दोस्तों स्वागत आपको अपने यूट्यूब चैनल राजस्तान विलोगर नरेंदर रावत में आज सेंडे और आज में जा रहा हूं रोयल भाई के घर तो आपको मिलाते हैं सीधे रोयल भाई के घर और आपको तोड़ा रास्ता भी दिखाएंगे वहां का कि किस तरह से है रास्ता तो चलते हैं सीधे रोयल भाई के घर कि यहां से रास्ता पूछने के बाद हम निकल पड़ें फिर आगे रोयल भाई के घर की तलाश में तो देखते हैं किती दूर है रोयल भाई का घर और देखी यह रास्ता है इसा कच्चा रास्ता था ठेट तक गाव है तो अबसलिए इस से ही रास्ते होते हैं और वह जो सामने दिख रहा है वही है रोयल भाई का घर और अब हम थोड़ी देर में पहुचने वाले हैं रोयल भाई के घर पे तो दिखाते हैं आपको रोयल कोमेंट करके जुरू बताइए और जो आज का व्लोग है उसमें मैं आपको रोयल भाई की जशोँ से फैमिली तो इसमें सब से पहले हम दो Cleveland बाबी जी और यह याशु है इनकी बेटी है और यह अब हम कराएंगे अपना हॉम टूर तो चलते हैं सिधे गर में हॉम टूर करने तो चलिए रोयल बाइंग तो दोस्तों यह देखे रोयल बाई का घर और वहां पर इनकी वर्कशोब उसका भी हम टूर कराएंगे पर बाद में कराएंगे अभी पहले हम हॉम टूर कर लेते हैं तो चलते हैं घर के अंदर है नवीन पहले आ चुका है तो देखिए यह है पहला कमरा तो रोयल भाई हमें बताएंगे तो देखिए यह है पहला कमरा बताएंगे भाई याजी हमें अच्छा यह निवार का गोदा में भ यह देखिए निवार है जो चारपाई या पलंग होते हैं उनकी जो निवार है वो है यह देखिए आज दोस्तों देखिए रोयल भाई का ट्राइपोड दिखाते हम आपको जो इन्होंने घर पे बनाया है तो दिखाते हैं आपको इनका ट्राइपोड कैसा है तो रोयल भाई दिखा ही हमें आपका ट्राइपोड ये देखिए ये देखिए दोस्तों इनका ट्राइपोड और यहाँ बैटके यह video बनाते हैं और देखिए अभी दिखाते हैं अपको यह देखिए यह पहल ट्राइपट दिखा देते हैं आपको देखिए ट्राइपट है और यह देखिए यह जो नए यह देखिए लैंप है इनका स्टूडियो लैंप है और यह देखिए इस जगह बैटके वीडियो बनाते हैं और अब यह एक नया टेक का चैनल स्टार्ट करने वाले हैं तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा बहुत जल्द इनके सपोर्ड कीजिए भाई को भी बहुत प्लीस और तो दोस्तों देखिए अभी में आ चुका हूं रोयल भाई के जो सेटप बना रखा इन्होंने वहाँ पर बहुत अच्छी जगह बना रखे यार सच में चलिए अब हम आगे के जो रूम है उनका टूर अब यह देखिए इनका गर में चोटा सा मंदिर बनावा है उसका बिटूर करवाएंगे हम आपको यह देखिए साइब बाबा और रामदेव जी महराज है बाबा बाबा बालक अच्छा अच्छा आश्रम किसे हैं यह और यह इनके नानी जी है अच्छा नानी जी है ना और वेश्णो देवी मत्ता की फोटो है तो देखिए इनका छोटा सा मंदिर है किता सुन्दर सा में दूसरे रूम में तो चलिए तो यह है नेक्स्ट रूम है विकी भाई का है विएस एडिटर का तो चलते हैं अंदर यह देखिए पर्दा और यह देखिए बैड है उनका और आप को वीएस एडिटर से मिलाते हैं यह देखिए उनका फोटो यह देखिए यह देखे यह भी एस एटिटर ने बनाई किती सुन्दर सी जो पैंटेंग बनाते हैं और मुझे आज ही बता पड़ा वैए बिलकुल हाथ से बनाई हुई है बिलकुल देखे बहुत ही सुन्दर और इधर देखिए इन्होंने भी यह भी हाथ से बना रखी है कितनी कलाएं छुपी हो यह गाहों में अगर सही मोखा मिल जाव तो बहुत आगे बढ़ सकते हैं तो यह ही विक्की भाई का रूम और बहुत अच्छी बात जानने को मिली हमें विक्की भाई कि यासवा दे याषू फॉल छुमल परदे देखिए याषू रही हाथ सब्सक्राइश समय थे देखिए पर टांस कर रही है आज वो धल हम मिलते हैं रोयल भाई के इनसे छोटे बही है उनसे तो श्रत की यह रहे शक्टिभाई है यह व्लॉनिंग का काम करते हैं और बावा बालकनाद जी के आश्रम में रहते हैं आगोचा रहते हैं अगोचा तो देखिए और यह देखिए अब हम मिला раб है home पबापास अभी आपको धिखिये जो ciao हम से मिला देते हैं आपको यह देखिए आप और एक और फोटो हैं उनमें भी दिखाते हैं आपको यह देखिए यह देखिए हम चलते हैं रोयल जी और याशिका के रूम में तो चली हम चलते हैं उनका रूम का टूर कराते हैं आपको देखे आद जा रहे हम रोएल जी और याशिका की रूम में ये लेट हुई है याशु क्या कर रही है ये देखे ये देखे रोएलजी का घर वाओ अमेजिंग तो यह देखिए तो मतलब दोनों भाई ही बहुत अच्छे पैंटर है नि तो सोच रह था यह कि लिए यह देखिए रेल जी और बाभी जी है यहां यह किनका रूंग है और यह देखिए यह जो पैंटिंग मनाई है जी ने बनाई है किते डिफिकल्ट है देखने में किती लग रही है 3D पैंटिंग है शाइद यह बता रहे हैं और और कोछीज है यह जो पीछे देखी है रूम में क्या बोलते हैं टेक्स्चर तो यह भी इनों नहीं बनाया देखिए यह देखिए और और अब दिखाते आपको विकी ने क्या बनाया है तो दिखिए आपको यह देखिए यह पैंटिंग भी विक्की नहीं बनाई है सुन्दर और भाभी जी की पैंटिंग में दिखाएंगे आप तो देखिए यह वाले जो तोता है यह भाभी जी ने बनाया केसे बनाया प्लीज कोमेंट करके जुरू बताना आप सब लोग हम और ये देखिया अच्छाओ यह कमें एक इंझांड़ में रिया तो इसका भी हम टूर करेंगे तो चलते सीधे उस रूम में तो अब achandau हम आपको कि नीरा लिए याशु की गाड़ी हिए अब याश्यू थे लिग इसमें फिक्ष्क्श के दैसla यह देखे लुस्सों, अमढ़ जाए यह देखे याशु की गाड़ी देखे आरी याशु बाहर यह देखे, बाहर आजा याशु यह देखे यह देखे, यह देखे याशु खेल रही है यहाँ पर आजा याशु अब हमें रोयल भाई अपने जो पशु है गाय बकरियां है उनसे मिलाएंगे तो चलते हैं हम सीधे रोयल भाई के पश्यों के पास रोयल भाई बताइए यह आपकी गाय है क्या नाम इसका भई गंगा है अच्छा च्छा गंग ब्रहई च्छने का है न यह लं आ एक पार ने चल्दे में आज़्याओं के पास और बार के पास तो अ मैंगाहा बई चलो यह तो फाश्मना कर रही है चलते हैं इसकी बखरियों के पास बैसं उन से बख्राइब अब गोड से मिला रहे हैं तो देखिए आप अपताईए यह रोयल भाई यह कौन है अनिता यानि इनकी सिस्टर की बख्री है ना और अच्छा यह बाबुडी यानि याश्यो की नानी की बख्री है और और मिलाईए आपकी कौन-कौन सी बख्री है अच्छा वो क्या नाम इसका रामू से मिलाते है बाब के देखिए उकर दोस्त है दोस्ते हम Olup देखिए भाग रहे हैं उतर से देखिए दोस्तों इसमें जीरा बो रखा है खेत है बुडूल के है अच्छा दूसरे गाउं के मतलब खेत है यह देखिए और दर बच्चा पता ने गायों को ताड़ रहा है क्या कर रहा है जीतराम को खेत हैं यह सितराम है इसका खेत यह देखिए सामने सितराम आरा उसका खेत यह यह जो गाई आहे आए यह भी रोयल जीघाए है ना अच्छा आब और बाश्यू आहाई है और कल का जो व्लोग आएगा उसमें भी रोयल भाई के जो वर्क शोप पे उसका टूर करेंगे हम तो प्लीज यूही बने रहें ऐसे ही प्यारों सपोर्ट देते रहें तो मिलते हैं कल, थैंक्यू सो मच